फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे how to write bold letter in HTML and how to write italic font in HTML page. Welcome to my channel SANKY TECHY. Friends, जब आप कोई कंटेंट लिखते हैं अपने webpage में तो आपको कई बार बोल्ड लेटर लिखने की ज़रूरत पड़ती है या कई बार आपको इटालिक लेटर लिखने की ज़रूरत पड़ती है। तो आप कैसे ये सब कर पाएंगे, इसकी कोडिंग क्या है, ये मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। देखिए, जैसा कि मैंने मेरे लास्ट वीडियोज में आपको बताया है, हमारे desktop पर मैंने वेबसाइट डॉट HTML का एक पेज बना रखा है। इसको हमें करना है यहाँ पर edit, open with right click करेंगे और ओपन कर लेंगे नोटपैड से। फ्रेंड्स, ये इस पेज की यहाँ पर कोडिंग ओपन हो गई है। ये हमारा webpage है, ये हमारा HTML page है। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर है टाइटल है, ये हमारा हेडिंग part है, यहाँ पर ये हमारा पैराग्राफ है, यहाँ पर इसमें ब्रेक टैग लिखा है, ये स्पेस बार है, यहाँ पे हमने फोटो इंक्लूड की थी। ये सब आपको मैं एक webpage ओपन करके अभी ये दिखा देता हूँ। यहाँ पे इसको हम थोड़ा साइड बाय साइड ओपन करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये अभी तक हमने हमारी web designing के वीडियो सीरीज में ये सीख चुके हैं हम कि कैसे हम हेडिंग लिख सकते हैं, कैसे एक पैराग्राफ लिखते हैं, कैसे इसमें कंटेंट में स्पेस देते हैं, कैसे हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पर लगा सकते हैं और कैसे हम ब्रेक दे सकते हैं किसी लाइन में। यहाँ पर फोटो हम कैसे लगा सकते हैं किसी webpage में, ये हम अब तक सीख चुके हैं। आप डिस्क्रिप्शन में जाके ये वीडियोज लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं ताकि आपको आने वाले वीडियोज और पीछे के वीडियोज आपको अच्छे से समझ में आ जाएं। अब हम बढ़ते हैं हमारे इस वीडियो में। देखिए, हमें लिखना है यहाँ पर कंटेंट, जो कि होगा कुछ बोल्ड और कुछ होगा इटालिक फॉन्ट में। यहाँ पर हम कोड यूज करेंगे B, B for bold, open tag इसका यूज करेंगे, लेस देन ग्रेटर देन, इसके बीच में मैं लिख दूंगा बी और यहाँ पे मैं एक text टाइप कर देता हूँ, दिस इज बोल्ड फॉन्ट, और यहाँ पर मैं इसका क्लोज टैग लिख देता हूँ। ओपन टैग का क्लोज जरूर करना है, बी इसके लिए टैग रहेगा। आप देख सकते हैं ये मैंने कोड लिख दिया है B this is bold font और यहाँ पर इसको बी को मैंने कर दिया क्लोज। अब दोस्तों इसको कर लेता हूं मैं सेव और ये हमारा जो webpage ओपन है इसको हम कर देते हैं रिफ्रेश। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों दिस इज बोल्ड फॉन्ट। आप देखिए यहाँ पर ये बोल्ड में यहाँ पे आपको दिखाई देगा और यहाँ पर ये जो पहले लिखा हुआ है माई पैराग्राफ दिस इज, ये सब आपको नॉर्मल text दिखाई देगा। यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि आपको बोल्ड लेटर लिखने के लिए बी टैग का ओपन और क्लोज टैग लिखना है, उसके बीच में आपको अपना कंटेंट लिखना है। अब बढ़ते हैं हमारे इटालिक फॉन्ट की तरफ। इटालिक फॉन्ट के लिए आपको लिखना है कोड आई। देखिए कैसे, ओपन टैग आई लिखेंगे, लेस देन ग्रेटर देन के बीच में आई। इसके बाद हमारा यहाँ कंटेंट लिख देता हूं, मैं लिख देता हूं यहाँ पर दिस इज इटालिक फॉन्ट।
और इसको करते हैं हम close, less than forward slash greater than और इसके बीच में आई। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने आई टैग लिखा है, ओपन टैग और ये इसका क्लोज टैग। इस पेज को कर लेते हैं हम सेव और हमारी webpage को कर देते हैं हम रिफ्रेश। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं दिस इज बोल्ड फंट और this is italic font. Friends, यहाँ पर इन दोनों लाइनों में थोड़ा डिफरेंस करने के लिए मैं BR tag यूज कर लेता हूँ लाइन ब्रेक करने के लिए, जो कि हम लास्ट वीडियो में सीख चुके हैं। यहाँ पर ये बी है हमारा बोल्ड, इसको मैं ब्रेक कर देता हूँ और यहाँ पर ये है इटालिक, तो इससे पहले भी एक BR tag लिख लेते हैं और पेज को कर देते हैं सेव और इधर webpage को कर देते हैं रिफ्रेश। फ्रेंड्स, यहाँ पर आसानी से दिखाई दे रहा है कि ये बोल्ड लेटर है और ये हमारे इटालिक फॉन्ट यहाँ पे लिखे गए हैं। आपको मैं यहाँ पर बता देता हूँ, आप बी टैग यूज करके किसी भी सेंटेंस को, किसी भी कैरेक्टर लेटर को आप बोल्ड बना सकते हैं। इसी तरह आई टैग का यूज करके आप किसी भी लेटर, किसी भी सेंटेंस को इटालिक में लिख सकते हैं। दोस्तों, यहाँ तक मैंने आपको अभी तक basic चीज़ें बता दी, कैसे हम पैराग्राफ लिख सकते हैं, कैसे हम हेडिंग लिखते हैं, कैसे एक फ़ोटो को हमारे webpage में लगाते हैं, कैसे हम बोल्ड लिखते हैं, कैसे हम इटालिक लिखते हैं। आने वाले वीडियोज में धीरे-धीरे हम स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे हमारे webpage की designing की, कैसे उसका कलर चेंज करना है, कैसे उसका फंट का साइज चेंज करना है, फंट का कलर कैसे चेंज करते हैं, background कलर कैसे चेंज करते हैं, ये धीरे-धीरे हम आने वाले वीडियोज में सीखेंगे। आप जब मैं कोडिंग करता हूं तो आप साइड बाय साइड इसकी प्रैक्टिस कीजिए और इस तरह आप अच्छे से web designing सीख पाएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.